आज के वीडियो में हम देखेंगे India Ki Top 50 Company पे आप किस तरह से सिर्फ 270 रुपया लगा के इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। यानी गाइस आप सिर्फ 270 रुपया लगा के India Ki Top 50 Company में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। India के टॉप 50 कंपनी यानी कि आप समझ सकते हैं कि हमारी जो Nifty 50 है वो Nifty 50 के टॉप 50 कंपनी में आप सिर्फ 200 रुपया लगा के इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं गाइस। और गाइस इस इन्वेस्टमेंट में आपका पैसा डबल सिक्योर हो जाता है, क्योंकि अगर आप कोई पर्टिकुलर स्टॉक में पैसा लगाते हैं तो हो सकता है वो स्टॉक फ्यूचर में जीरो हो जाए, लेकिन अगर आप ETF यानी कि exchange trade fund ETF, ETF guys एक ऐसा चीज़ है जहां पर इन्वेस्टमेंट करके आप सिर्फ एक ही स्टॉक में नहीं, या तो उस सेक्टर के सब स्टॉक में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, या फिर जैसे Nifty 50 में 50 स्टॉक है तो Nifty 50 का एक ETF है जिसका नाम है Nifty Bees। अगर आप Nifty Bees वाले ETF को ख़रीद लेते हैं जिसका प्राइस गाइस करंट टाइम में अभी 270 रुपया चल रहा है, अगर आप 270 रुपया लगा के Nifty Bees के एक स्टॉक को ख़रीदते हैं तो यानी कि आप एक स्टॉक ऐसे ख़रीदे हैं जिसका पैसा आपका Nifty 50 के कंपनी में लगा हुआ है। और यहाँ पर आपको अपने पोर्टफोलियो को मैनेज करने का भी टेंशन नहीं रहता है गाइस। और वो क्यों मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आप पर्टिकुलर स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते हैं, सो सपोज़ मान लो कि आपने 20 स्टॉक में इन्वेस्टमेंट किए हैं, छोटा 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 अमाउंट करके, बड़ा अमाउंट जो भी हो, तो 20 स्टॉक को आपको टाइम बाय टाइम देखना होता है, उसको एनालिसिस करना होता है, जिस स्टॉक का ख़राब परफॉर्मेंस चल रहा है, आपको लॉस के ऊपर लॉस दे रहा है, उससे आपको निकलना होता है। ये सारा चीज़ आपको करना पड़ेगा स्टॉक में। लेकिन अगर आप ETF में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो ये सारा चीज़ आपको करने का ज़रूरत नहीं होगा। सपोज़ मान लो कि आप Nifty Bees के Nifty 50 के ETF खरीदे हैं, तो Nifty 50 के ETF खरीदे हैं यानी कि आप निफ्टी के 50 स्टॉक में इन्वेस्टमेंट किए। और Nifty 50 का रूल्स आपको बता दें कि Nifty 50 में जो भी 50 कंपनी है ऐड, ये टाइम टू टाइम चेक होता है। यानी कि अगर मान लीजिए 50 कंपनी में दो कंपनी का परफॉर्मेंस ख़राब चल रहा है, वो लॉस कर रहा है कंटिन्यूसली, तो Nifty 50 क्या करता है, इन दो कंपनी को निकाल के दूसरे दो नए कंपनी को डाल देता है Nifty 50 में। इससे क्या होता है कि Nifty 50 का जो एक डिमांड है बढ़िया स्टॉक का, टॉप 50 स्टॉक का, टॉप 50 स्टॉक का वैल्यू रहता है। जब भी कोई स्टॉक ख़राब परफॉर्मेंस करता है तो उसको निकाल देता है। इससे क्या होता है कि आपका पैसा सेफ रहता है एंड सिक्योर रहता है। तो चलिए गाइस देख लेते हैं कि Nifty Bees जो है ETF, उसका प्राइस अभी क्या चल रहा है। सो गाइस हम आ गए हैं अपने डीमैट अकाउंट पे। आप जिस भी डीमैट अकाउंट में स्टॉक को खरीदते हैं, ट्रेडिंग करते हैं, सेम उसी डीमैट अकाउंट में आपको जाना है। एंड जाने के बाद यहाँ पर जैसे हमारे यहाँ पर प्लस का आइकन है तो आपको सर्च आइकन में जाना है। सर्च बार में जाके यहाँ पर आपको टाइप कर देना है Nifty Bees।
Nifty Bees जैसे ही आप टाइप करेंगे गाइस यहाँ पर आपके सामने आ जाएगा। जैसे स्टॉक में हमारा आता है N S C, B S C, तो सेम यही चीज़ यहाँ पर आ जाएगा N S C, B S C, आप जिसमें भी खरीदना चाहते हैं। सपोज़ मैं मान लो कि एन एस सी को टच कर देता हूँ, तो एन एस सी को जैसे ही मैंने टच किया, यहाँ पर देखिए चार्ट हमारे सामने ओपन हो गया है Nifty Bees का, जिसका अभी करंट प्राइस जो हमारा चल रहा है वो चल रहा है दो सौ इकहत्तर रुपया दस पैसा। इसका अगर चार्ट हम देखें कि ये परफॉर्मेंस कैसे करता है, तो अगर हम वन वीक का चार्ट लगाते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं आप कि कितना बढ़िया परफॉर्मेंस हुआ है वन वीक के भी कैंडल में। यहाँ पर गाइस आप देख सकते हैं लगभग 2021 में 125 रुपया के आसपास था और अभी ये 271 के आसपास चल रहा है। और ये गाइस एक ऐसा चीज़ है, एक ऐसा जगह है इन्वेस्टमेंट करने का जहाँ पर इन्वेस्टमेंट एक ही जगह में आप इन्वेस्टमेंट करके आप India Ki Top 50 Company Me Invest कर रहे हैं। ये एक बहुत अच्छी चीज़ है गाइस। तो ये इन्वेस्टमेंट सेफ इन्वेस्टमेंट है, बहुत ही अच्छा। अगर आप करना चाहते हैं सो गाइस आप कर सकते हैं इसमें इन्वेस्टमेंट। मेरा कोई सजेस्ट नहीं है, लेकिन मुझे लगा, मेरा खुद का थॉट ये है कि ये बढ़िया चीज़ है इन्वेस्टमेंट करने का, क्योंकि पर्टिकुलर स्टॉक में अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो उसमें आपका स्टॉक जीरो हो सकता है, लेकिन ये आप एक तरह से इंडेक्स में इन्वेस्ट कर रहे हैं, यानी कि Nifty50 में इन्वेस्ट कर रहे हैं। तो Nifty50 तो कोई एक स्टॉक को लेकर नहीं चल रहा है ना, Nifty50 50 स्टॉक को लेकर चल रहा है और 50 stock time to time change भी हो जाता है। जो ख़राब परफॉर्मेंस करता है उसको निकाल कर बढ़िया परफॉर्मेंस करता है उसको डाल लेता है। तो ये भी एक चीज़ है कि आपका पैसा यहाँ पर सेफ रहेगा। सो गाइस अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं Nifty Bees में तो ये जो हमारा है अप स्टॉक का है। अप स्टॉक में आप अगर डीमैट अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन पर लिंक दिया हुआ है, आप जाके वहाँ पर अप स्टॉक में अपना डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट बॉक्स पर लिंक दिया हुआ है। एंड सिंपल यहाँ पर जैसे हम Nifty Bees का चार्ट ओपन किए, ओपन करने के बाद नीचे आपको बाय एंड सेल का ऑप्शन दिख रहा है, तो आपको जाना है बाय में। एंड बाय में जाने के बाद यहाँ पर आपका क्वांटिटी वगैरह आपको कितना चाहिए यहाँ पर सब शो हो जाता है। आपको किस प्राइस में ख़रीदना है, जो प्राइस अभी चल रहा है उसी प्राइस में आप खरीद सकते हैं, या फिर आप इसमें अपने हिसाब का प्राइस भी लगा सकते हैं। जैसे मान लीजिए 271 में आप खरीदना नहीं चाहते हैं, जैसे अभी चल रहा है 271, तो आप चाहते हैं कि 270 जब आए तब हम खरीदें, तो 270 यहाँ पर डाल के आपको लिमिट ऑर्डर में रहने देना है, यहाँ पर आपको डिलीवरी में रहने देना है, सिंपल बाई कर देना है। अभी तो बाई होगा नहीं, अभी रात का टाइम हो रहा है। सो गाइस इस तरह से आप Nifty50 में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, India Ki Top 50 Company Me Investment कर सकते हैं। अगर एंड अगर आपको अप स्टॉक में डीमैट अकाउंट बनाना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन पे दिया हुआ है, जाओ जाके वहाँ पर डाउनलोड कर लो।